दोस्तों आप जो मेरे पिछे studio monitor देख रहे हैं यह studio monitor आया है hidden brand के तरफ से और आज के video में करने वाला हूँ इस studio monitor का unboxing review और test इस box से studio monitor को निकाल लेते हैं तो front side में इसके hidden की branding की हुई है इसका radiator काफी premium feel देता है यह अपको यह है इसका Cooperhole जिसे rear port भी कहते हैं यहां पे आपको कुछ modes मिलते हैं, आप modes में switch कर सकते हैं, यहां पे आपको volume knob मिलता है, जिससे आप volume को control करते हो, यह है इसका XLR input, जिस पे आप XLR input भी दे सकते हो, और TRS input भी दे सकते हो, connectivity के लिए चाहिए आपको इस तरह की cables, XLR cable को इसके XLR input पे connect कर लेते हैं, अब इसके other end जोकि TRS cable है, आप इसे अपने mixer या audio interface पे connect कर सकते हैं, तो चलिए इस monitor को on कर लेते हैं, proper installation and connectivity के बाद यह है इसका final look, पूरा वीडियो देखने के लिए creative studio box को subscribe और follow करें